फ्री में सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल कहानी सबकी को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिले लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले हेलो फ्रेंज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल केस के आनिकी कहानी सबकी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त अनीज दोस्तों ये तो हम सभी जानते हैं कि बॉलिवूड में हर साल कई सांदार फिल्म में रिलीज होती है लेकिन इन में से कुछ ही फिल्में ऐसी होती हैं जो अपनी सांदार कहानी अभी नए और स्टार कास्ट की वज़े से ब्लॉग बश्टर होती है इसलिए आज मैं आपको बॉलिवूड की एक ऐसी ही ब्लॉग बश्टर फिल्म के बारे में बताने जा रहा हूँ तो जानकारी के लिए आप लोगों को बता दूँ कि आज मैं जिस फिल्म के बारे में बात करना वाला हूँ उसका नाम है पीके बॉलिवूड के जाने माने फिल्म निर्माता और निर्शक ड्राजपुमार हिरानी के निर्शन में बनी इस फिल्म को साल 2014 में रिलीज किया गया था दोस्तो ये फिल्म बहुत ही मनुरंजन से भरी हुई है मैं आपको बता दू कि इसमें आमिर खान, संजयदत और अनुष्का सर्माने मुखी किरदार निभाया था सांदार मनुरंजन से भरे इस फिल्म को दर्शकों ने खूब पसंद किया था दूस्तो यही बज़ा रही कि ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबर्टर फिल्मों में सामिल थी दरसल आप लोगों को मैं बताज़त की फिल्म आमिर खान और संजयदत के करियर की सबसे बड़ी सांदार फिल्म में सामिल है क्यूंकि इस फिल्म की सांदार सफलता ने पॉलिवूड को एक नई पहचान दी थी यदि हम इस फिल्म की सांदार सफलता की बात करें तो करीब 85 करोड के बजट में बनी ये फिल्म ने दुनिया भर में 850 करोड का बिजनस किया था इसलिए यदि हम आमिर खान और संदेज़त की फीज की बात करें तो एक वेबसाइट के रिपोर्ट के अनुसार आमिर ने इस फिल्म से मुनाफे का 70 प्रतिशत लिया और संदेज़त ने इस फिल्म से 2 करोड रुपए कमाए तो दोस्तो ये थी सूपर स्टार्स के फिल्म में फीज की जानकारी तो आपको ये जानकारी कैसी लगी प्लीज कमेंट करें कमेंट बॉक्स में ठांक्स लॉट पर वाचिंग इस वीडियो टेक केर दोस्तो बाई बाई